सुपौल का रहने वाला 28 साल का अजीत कुमार अपनी दो शादियों के चलते इतना परेशान हो जाता है कि मंगलवार रात को अपने घर पर पंखे से लटक कर अपनी जान दे देता है। 28 साल की उम्र में अजीत कुमार ने दो शादियां कर ली थी। पहली शादी से दो लड़की थी, उसके बाद दूसरी शादी कोर्ट मैरिज जाकर कर ली और परेशानी इतनी बढ़ गई कि उसे फंदा बनाकर खुद को लटकाना पड़ा। और घर वाले कह रहे हैं कि परेशानी इस बात की थी कि पहली वाली पत्नी कहती थी कि हमको अपने साथ रखो, दूसरी वाली कहती थी कि हम ही रहेंगे। और अजीत अपने दोनों पत्नियों के उधेड़ बुन में इतना फंस चुका था कि उसको समझ ही नहीं आ रहा था कि हम क्या करें। सुपौल का रहने वाला 28 साल का अजीत, जिसकी पहली शादी होती है पांच साल पहले, नाम रंजना कुमारी, लड़की का नाम, उससे उसकी दो बेटियां हैं। और पांच साल के बाद अभी पांच महीने पहले ही अजीत शादी करता है मधुबनी की एक लड़की से, जिसका नाम है तुलसी कुमारी। और अजीत शादी करके ये सोच रहा था कि उसके घर में सब कुछ ठीक रहेगा, लेकिन अफसोस दूसरी शादी के बाद पहली पत्नी को उसके मायके वाले अपने साथ लेकर चले जाते हैं। अब अजीत की पहले तस्वीर देख लीजिए, ये अजीत की तस्वीर है, ये उसकी बॉडी है टेम्पो में रखी हुई, ये अजीत के पिता है योगेंद्र, और ये वो थाना है मरौना थाना जहां का ये घटना है। अजीत की शादी पांच साल पहले योगेंद्र यानी कि अजीत के पिताजी ने करवा दी थी। उसकी शादी ठीक ठाक चल रही थी, दो बच्चियां भी थी, लेकिन पता नहीं पांच महीने पहले क्या हुआ, अजीत ने दूसरी शादी कोर्ट में जाकर कर ली। लड़की मधुबनी की रहने वाली है, नाम तुलसी कुमारी है। और जैसे ही अजीत दूसरी शादी करता है, पहली पत्नी के घर वाले यानी कि मायके वाले आते हैं और उसकी पत्नी को लेकर वापस चले जाते हैं। अब जब उसकी पत्नी अपने मायके चली जाती है तब रोज फोन पर विवाद हो रहा, हो रहा होता है। उसके कुछ दिनों के बाद अजीत का झगड़ा हो जाता है उसकी दूसरी पत्नी से और वो भी उसको छोड़कर चली जाती है। अब जब दोनों पत्नियां अजीत को छोड़कर चली जाती हैं तब वो मानसिक तौर पर बहुत परेशान हो जाता है। रोज फोन पर दोनों पत्नियों से उसकी लड़ाई होती है। पहली पत्नी कहती है कि तुमको हमारे साथ रहना होगा, मेरे अलावा तुम किसी और के साथ रह ही नहीं सकते। दूसरी पत्नी अजीत को यही बात कहती है, वो भी कहती है कि तुमको मेरे ही साथ रहना होगा, तुमको हमको रखना ही होगा, अगर तुम किसी और के पास रहोगे तब हम लड़ाई झगड़ा करेंगे। और दोनों पत्नियों के बीच में अजीत इतना पागल हो जाता है कि उसको समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। अब आ रहा ये कल के घटना पर। मंगलवार का दिन था कल। मंगलवार को रात को जब अजीत अपने घर आया तब खाना पीना खाकर फोन पर किसी से बात करने लगा।
बहुत देर तक अजीत फोन पर बात करता है, उसके बाद सो जाता है और सुबह जब बहुत देर तक वो नहीं उठता है तब घर वालों को इस बात की चिंता होती है कि आखिर अजीत कमरे से बाहर क्यों नहीं निकल रहा है। अजीत की बहन और अजीत के पिता कमरे का दरवाजा खटखटाते हैं, अजीत फिर भी नहीं उठता है और फिर अजीत की बहन खिड़की से देखती है वो पंखे पर लटका हुआ है और उसके बाद सब कुछ सन्न हो जाता है। उसकी बहन चिल्लाने लगती है, मालूम पड़ता है कि भाई फांसी के फंदे पर लटका हुआ है। तब उसका कलेजा पसीज जाता है, वो रोने चिल्लाने लगती है और फिर दरवाजे को तोड़कर घर वाले भीतर घुसते हैं। अजीत का चचेरा भाई ये कहता है कि अजीत वो इतना परेशान हो चुका था कि उसको समझ ही नहीं आ रहा था कि हम क्या करें। उसकी दोनों पत्नियां उसके नाक में दम करके रखी हुई थी। दोनों का कहना था कि तुमको हमको रखना ही पड़ेगा और अजीत इसी बीच फंसा हुआ था कि वो क्या करे। अब अजीत इस दुनिया में नहीं है, अब शायद वो दोनों पत्नियां खुशी से रह सकें, लेकिन अजीत ने दूसरी शादी क्यों की, ये सवाल समाज पूछ रहा है। उसके बाद ये कहा जा रहा है कि गलती थोड़ी अजीत की भी थी, थोड़ी उस लड़कियों की भी थी, लेकिन पुलिस वाले अब जब पहुंचकर जांच कर रहे हैं तो हमें उनके रिपोर्ट का इंतजार करना चाहिए। बस इतना जान लीजिए कि अजीत इसीलिए इस दुनिया से चला गया क्योंकि दो पत्नियों ने उसके नाक में दम कर रखा था। बाकी इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।